ओके, सो हमारे गेम के अंदर बीआर रैंक का सीजन 38 आने वाला है। एंड अगर आप लोग इस रैंक सीजन में रैंक पुशिंग करना चाहते हो बट आपके पास कोई परमानेंट स्क्वाड नहीं है देन आप लोगों के लिए जो बेस्ट ऑप्शन रहेगा वो रहेगा solo rank pushing but solo में एफिशिएंटली रैंक पुशिंग के लिए आप लोगों को एक स्ट्रेटेजी की जरूरत होगी। सो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है क्योंकि पूरा स्ट्रेटेजी मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। सो वीडियो को एंड तक देखते रहना। एंड वीडियो में बार बार मैं आप लोगों को बोर नहीं करना चाहता हूँ इसलिए पहले ही बोल देता हूँ अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए आए हो एंड आप लोगों को इसी तरीके के और भी tips एंड ट्रिक्स वीडियोस पसंद है देन आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर देना ताकि जैसे ही मैं कोई भी नया tips and tricks video upload करूं आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए। एंड याद से एक लाइक भी कर देना। सभी मेन स्ट्रेटेजी के बारे में बात करने से पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ आप लोगों को मैच में किस तरीके से एग्जीक्यूट करना है। सो देखो एक सोलो रैंक मैच को आप लोगों को तीन पार्ट में डिवाइड करना है। पहला पार्ट रहता है पहले जो तीन मिनट रहता है जहां पे आप लोगों को एक और बार रिवाइव होने का मौका मिलता है वो वाला पार्ट जहां पे अगर आप लोग एलिमिनेट हो जाते हो देन आप लोगों को एक और बार रिवाइव होने का चांस मिलता है। उसके बाद सेकेंड पार्ट रहता है जैसे आपका पहला तीन मिनट खत्म होता है वहां से लेकर फोर्थ या फिर फिफ्थ जोन तक जहां पे अगर आप लोग एलिमिनेट हो जाते हो देन आप लोगों को गंदा माइनस लग जाएगा। उसके बाद जो लास्ट फेज रहता है एक गेम का वो रहता है टॉप टेन या फिर फोर्थ फिफ्थ जोन खत्म होने के बाद एकदम लास्ट जोन तक जो फाइट चलता है जहां पे दस से पंद्रह बंदे मैक्सिमम बचते हैं एंड वहां पे जो बंदा सबसे सही खेलता है वही मैच को बुया करके निकाल के ले जाता है। सो ये थे वो तीन फेजेस जहां पे आप लोगों को खेलना पड़ता है एक सोलो बीआर रैंक मैच में। अभी इन तीनों फेजेस में आप लोगों को किस तरीके से खेलना है वो मैं आप लोगों को आगे एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो जैसे ही आप लोग मैच को स्टार्ट करते हो एंड आप लोगों का प्लेन आता है वहां पे आप लोगों को दूसरे बंदों की तरह बंदरों की तरह नहीं कूदना है। आपको डिसाइड करना है कि लैंडिंग कहाँ पे करना है। अभी लैंडिंग करने के लिए जो बेस्ट प्लेस रहता है वो रहता है जो हॉटस्पॉट रहता है उसके आसपास कहीं पे लैंडिंग करो, जिससे क्या होगा मैक्सिमम दो से तीन बंदे आएंगे जिनको आप लोग आराम से मार दोगे एंड जो बाकी के बंदे हॉटस्पॉट में मरेंगे वो लोग मरने के बाद आपके जगह पे आएंगे जिनको भी लूट ना होने की वजह से उनको आप लोग आराम से मार सकते हो। जैसे कि मेरे इस कालाहारी वाले मैच में देखो the maze mammoth foundation and refinery ये जो प्लेसेस है ये बहुत ज्यादा हॉटस्पॉट वाले प्लेसेस है। सो यहाँ पे अगर कोई भी बंदा मरता है या तो वो जाएगा बे फ्रंट में या तो वो जाएगा कमांड पोस्ट पे। अभी बे फ्रंट काफी खुला खुला सा जगह है तो थर्ड पार्टी होने का चांस रहता है, इसलिए मैं यहाँ पे चूज करता हूँ कि मुझे कमांड पोस्ट पे जाना है जहाँ पे थोड़े चिपके चिपके से घर रहेंगे तो आराम से कवर टू कवर मूव करके मैं जो है लूट कर सकता हूँ। एंड उसी के साथ जो आप लोगों को एक और चीज डिसाइड कर लेना है कि अगर आप लोग वहीं पे मर जाते हो देन वहां पे मरने के बाद आप लोग कहाँ पे लैंड करोगे। जैसे कि यहाँ पे मैं डिसाइड करता हूँ अगर मुझे कमांड पोस्ट पे कोई बंदा मार देता है देन मैं यहाँ से जो पास में ही स्टोन रिज है वहां पे चला जाऊंगा, क्योंकि वो प्लेन पाथ से काफी दूर है तो वहां पे शायद ही कोई बंदा आएगा। अभी लैंडिंग के टाइम पे आप लोगों को एक ऐसे घर पे लैंड करना है जहां पे आप लोगों को हमेशा एक अच्छा खासा गन मिल जाए। जैसा कि कमांड पोस्ट पे ये जो बड़ा वाला घर रहता है यहाँ पे मुझे पता है एक लॉन्ग रेंज का गन तो मिल ही जाएगा एंड साथ ही में इसके साथ में ही जो टेंट था वहां से मुझे शॉर्ट रेंज मिलता भी है एंड जैसे मैं घर के ऊपर जाता हूँ मुझे मैक्स सेवन भी मिल जाता है जो कि शॉर्ट रेंज में काफी हेल्प करेगा। एंड तीन मिनट में आप लोगों को फाइट करना रहता है। सो पहले एक मिनट आप लोग जो है लूट पे फोकस करो, जहाँ पे आप लोगों को ठीक ठाक गन मिल जाएगा। एंड उसके बाद जब आप लोग फाइट करने जाओगे तो एनिमी क्योंकि लूट पे फोकस नहीं करेगा, वो बस फाइट पे फोकस करेगा तो उसके पास अच्छा लूट नहीं होगा, जिसका एडवांटेज लेके आप लोग बंदों को मार सकते हो। जैसा कि यहाँ पे देखो मैं short range long range gun उठाता हूँ एंड यहाँ पे मुझे एक बंदा स्पॉट होता है जिसको मैं प्यारा फल से काफ़ी आसानी से बहुत डैमेज कर देता हूँ, क्योंकि उसने लूट पे फोकस नहीं किया था, वो बस बंदा ही ढूंढ रहा है। एंड उसका एडवांटेज लेते हुए मैं उसको काफ़ी डैमेज करता हूँ। अभी उसको डैमेज करके मैं सीधा उसके ऊपर रश नहीं करता हूँ, पहले इस घर के अंदर आता हूँ एंड वो जैसे ही बाहर हील करना शुरू करता है, मैं आराम से स्कोप ऑन करके उसको खत्म कर देता हूँ। अभी इसको मारने के बाद मैं जल्दी से चेक कर लेता हूँ कि यहाँ पे कोई बंदा है या नहीं, क्योंकि मेरा जो ये टाइमर था ये खत्म होने वाला था, रेड कलर से ब्लिंक हो रहा था। सो यहाँ पे अगर टाइमर एक बार खत्म हो जाता है उसके बाद मैं बिल्कुल भी फाइट नहीं ले सकता हूँ। सो यहाँ पे आसपास चेक करने के बाद मुझे कोई भी बंदा नहीं दिखता है, तो मैं उसके बाद यहाँ पे सीधा जो है टोकन मशीन को लूट करना शुरू करता हूँ। एंड आप लोगों को भी इस तरीके से लूट में ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है, जितना जल्दी हो सके ये टोकन मशीन्स को लूट करो। अगर आप लोग चार टोकन मशीन लूट करोगे तो 800 टोकन हो जाएगा, जिसका यूज करके आप लोग आर्सेनल की परचेस कर सकते हो, जहाँ पे आप लोगों को एक अच्छा गन मिल जाएगा, आप लोगों को अच्छे खासे वेस्ट हेलमेट भी मिल जाएगा, जिसका यूज करके आप लोग पूरा मैच निकाल सकते हो। एंड यहाँ से आर्सेनल की परचेस करने के बाद मैं जल्दी से कमांड पोस्ट के पास वाला आर्सेनल लूट करता हूँ, जहाँ से मुझे लेवल फोर का वेस्ट, लेवल थ्री का हेलमेट, साथ ही में ammo, medkit, super medkit and जो सबसे बढ़िया चीज मुझे मिलती है वो होता है ग्रोजा, जो कि लॉन्ग रेंज में एक बीस्ट गन है। एंड अभी अगर आप लोग इस मोमेंट पे देखोगे तो मैंने बस लूट पे ध्यान दिया है, मैं फाइट में बिल्कुल नहीं जा रहा हूँ। एंड आप लोगों को इसी तरीके से मैच को एग्जीक्यूट करना है, क्योंकि लास्ट जोन में जिसके पास अच्छा लूट रहेगा वही मैच को जीत पाएगा। एंड यहाँ पे आर्सेनल पे लूट करना मेरा जैसे ही कंप्लीट होता है उतने में जो है इन गेम मिशन भी कंप्लीट हो जाता है, जिसके वजह से जो छोटा सा जोन रहता है वो भी मार्क हो जाता है। सो जैसे ही वो छोटा सा जोन दिख जाता है मैं जल्दी से उसके अंदर जो एक घर रहता है उसको कैप्चर करने के बारे में सोच लेता हूँ, क्योंकि एक घर अगर आप लोग छोटे से जोन में कैप्चर कर लेते हो तो पहले से आपके पास जोन का एडवांटेज भी रहेगा, साथ ही में जो भी बंदे जोन के बाहर से आएँगे उनको आप लोग इजीली मार सकते हो। सो इसी तरीके से अगर फ्यूचर सेफ जोन वाला ये मिशन आपके गेम में आता है देन काफी अच्छी बात है, अगर नहीं आता है देन जैसे सेकंड जोन श्रिंक होना खत्म हो जाए एंड थर्ड जोन दिख जाए तब आप लोगों को जो है वेंडिंग मशीन में 300 कॉइन यूज करना है, जिससे आप लोगों को एक जोन प्रेडिक्टर मिल जाएगा, जिसको यूज करके आप लोग जो है फोर्थ जोन देख पाओगे एंड उस जोन के अंदर जो भी घर रहेगा आप लोग इजीली उसको कैप्चर कर सकते हो। अभी अगर आप लोग इस मैच को देखोगे तो यहाँ पे मेरे एक किल है एंड मैं ऑलरेडी टॉप 25 के अंदर आ चुका हूँ, मतलब मेरा माइनस बिल्कुल भी नहीं लगेगा। लेकिन यहाँ से अगर मैंने पांच छह किल नहीं निकाले तो मुझे फुल प्लस नहीं मिलेगा, इसलिए मैं जैसे ही इस जोन वाले घर के अंदर आता हूँ यहाँ पे मुझे दो बंदों के बीच में ऑलरेडी फाइट दिख जाता है एंड एक बंदा ऑलरेडी उन पर थर्ड पार्टी कर रहा था। सो मैं यहाँ पे जो चौथा बंदा हो जाता हूँ एक ही घर के ऊपर फाइट करने वाला। सो मैं जल्दी से यहाँ पे क्या करता हूँ हुक गन यूज करके इस घर के अंदर आता हूँ एंड यहाँ पे अंदर वाला एक बंदा ऑलरेडी मर चुका था एंड दूसरा बंदा यहाँ पे ग्लूअल से अपने आप को प्रोटेक्ट करता है। बट बाहर मुझे एक बंदा दिखता है जिसको मैं काफी डैमेज देके बाहर रश करने जाता हूँ। बट फिर मुझे याद आता है कि ये घर के अंदर एक बंदा है एंड एक और बंदा ऑलरेडी थर्ड पार्टी कर रहा था। सो मैं अगर बाहर फाइट करने गया सो मेरे ऊपर थर्ड पार्टी हो जाएगा एंड मैं मर जाऊंगा। इसलिए मैं जो है ये घर के बाहर के साइड पे ये लूट बॉक्स रहता है इसको लूट करता हूँ, जहां से मुझे एसएमजी गन मिल जाता है जो मैं उठा लेता हूँ एंड जल्दी से इस घर के ऊपर जो बंदा रहता है उसके साथ फाइट करने आ जाता हूँ। अभी पहले मैं स्पॉट करने का ट्राई करता हूँ, वो बंदा नहीं दिखता है, बट जैसे मैं ऊपर जाता हूँ वो कूद के आता है मेरे ऊपर फायर करने एंड उसका एम जो है यहाँ पे रिकॉयल कर जाता है। बट मेरा एसएमजी गन था तो मैं आराम से रिकॉयल कंट्रोल करते हुए उस बंदे को काफी डैमेज करता हूँ एंड उसके बाद फाइनली रश करके उसको काफी आराम से खत्म कर देता हूँ। एंड इसी के साथ मेरा दूसरा किल भी सिक्योर हो जाता है। साथ ही में ये वाले घर को भी मैं कैप्चर कर लेता हूँ। अब इस बंदे के साथ फाइट करते टाइम जो फायरिंग का साउंड हुआ था उसके आवाज से एक बंदा जो यहाँ पे मेरे घर के ऊपर रश करने आ रहा होता है, बट मैं उसको लॉन्ग रेंज से ही जो स्पॉट कर लेता हूँ, इसलिए वो जैसे ही नीचे आता है मैं उसको काफी आराम से हाइट एडवांटेज से हेडशॉट से नॉक करता हूँ एंड जल्दी से इसको फिनिश करके इसके पास से मुझे हॉरिजॉन्टल भी मिल जाता है। अभी इस बंदे को फिनिश करने के बाद मेरा तीसरा किल भी सिक्योर हो जाता है। एंड इसी तरीके से आप लोगों को दो चीज का हमेशा ध्यान रखना है, जितना ज्यादा हो सके शॉर्ट रेंज फाइट को अवॉइड करो एंड जितना ज्यादा हो सके बंदे के ऊपर रश करना भी अवॉइड करो। सो अगर आप लोगों ने इन दोनों चीजों को अवॉइड कर लिया सो आप लोग जो solo rank पुशिंग का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम अवॉइड कर लोगे जो होता है थर्ड पार्टी। अभी यहाँ पे मैं जैसे ही होल्ड कर रहा था घर के ऊपर से मुझे साउंड आता है एंड जैसे ही ये बंदा मेरे ऊपर रश करता है, क्योंकि मेरे पास काफी अच्छा खासा लूट हो चुका है तो मैं इसको काफी आराम से खत्म कर देता हूँ। अभी इस बंदे को मारने के बाद मैं जो यहाँ पे आसपास बंदे स्पॉट करने का ट्राई हमेशा करता रहता हूँ, जिस वजह से एक बंदा मुझे ओपन में दिख जाता है जिसको मैं आराम से ग्रोजा का बॉडी बॉडी देके खत्म कर देता हूँ। एंड उतने में एक बंदा लैम्बोर्गिनी लेके आता है जिसका गाड़ी मैं यहाँ पे फोड़ देता हूँ, बिकॉज लास्ट जोन में ये काफी एनोइंग रहता है, गाड़ी लेके ये जो है आपका वाल फोड़ते रहता है एंड दूसरा बंदा थर्ड पार्टी करके आपको मार देता है, इसलिए मैं इसका गाड़ी फोड़ के इसको भी काफी डैमेज करता हूँ, बट मैं रश नहीं करता हूँ। एंड इसका एडवांटेज देखो मुझे क्या मिलता है, वहां पे एक और बंदा थर्ड पार्टी करने आ जाता है। अगर मैं वहां पे रश किया होता तो मेरे साथ थर्ड पार्टी हो सकता था। अभी वहां पे उन दोनों के फाइट में एक बंदा तो मर जाता है, लेकिन जो बंदा बच जाता है मुझे पता था जैसे ही जोन श्रिंक होगा उसको तो जोन में आना ही है, इसलिए मैं यहाँ पे फिर से अपना होल्ड कंटिन्यू करता हूँ। एंड जैसे ही जोन श्रिंक करना शुरू करता है उसको भी ग्रोजा के बॉडी बॉडी से काफी आराम से खत्म कर देता हूँ। अभी इस बंदे को फिनिश करते ही मैं जो है टॉप फाइव के अंदर आ चुका था एंड इतने में एक बंदा जोन के बाहर एलिमिनेट हो जाता है तो टॉप फोर में मैं आ चुका था। सो अभी बाकी थे तीन बंदे, जिनमें से दो बंदे यहाँ पे जोन के बाहर से अंदर आने का ट्राई करेंगे एंड वो अपने में भी फाइट कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पे थर्ड पार्टी आराम से कर सकता हूँ। एंड एक और बंदे का पोजीशन यहाँ पे मुझे पता नहीं था एंड मैं जैसे ही एक बार राइट में आके चेक करता हूँ वो बंदा मुझे दिख जाता है जो मेरे ऊपर हेडशॉट का एम ले रहा था बट मैं उसको आराम से खत्म कर देता हूँ। अब इसको मारने के बाद मैं जो है टॉप थ्री के अंदर आ चुका था एंड एक बंदा यहाँ पे राइट साइड में है, एक बंदा लेफ़्ट साइड में है। राइट साइड वाला बंदा तो मुझे नहीं दिखता है बट लेफ़्ट साइड वाला बंदा यहाँ पे थोड़ा हाई आईक्यू करने के चक्कर में वुकोंग यूज़ करके जोन के अंदर आ रहा था बट वहाँ पे मूव होता हुआ कुछ मुझे दिख जाता है एंड मैं उसके ऊपर एम लेके उसको आराम से फिनिश कर देता हूँ। अब इस बंदे को मारने के बाद मेरे सामने वन वी वन का सिचुएशन था एंड यहीं पे आप लोग एक और गलती कर देते हो कि जैसे एक बंदा बचता है, आप लोग सीधा उसके ऊपर रश कर देते हो। बट मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, देखो इस घर के ऊपर ही होल्ड करते रहता हूँ, क्योंकि मुझे पता था वो ओपन में आएगा एंड मेरे पास हार्ड कवर है तो कवर छोड़ने की मुझे कोई जरूरत ही नहीं है। एंड जैसे वो बंदा ओपन में आता है, मैं उसको थोड़ा सा डैमेज डील करता हूँ एंड ग्रैपलिंग गन यूज़ करके उसके शॉर्ट पे जाके नेट कुक करने का ट्राई करता हूँ बट वो यहाँ पे क्रोनो यूज़ कर लेता है सो मैं जल्दी से थोड़ा मिड रेंज पे भाग जाता हूँ, जिससे अगर उसके पास कोई शॉटगन होगा तो वो एकदम यूजलेस हो जाए। एंड जैसे मैं यहाँ पे ग्रेनेड कुक करके फेंकने जाता हूँ, उस हर्बर आर्ट में जाए ये बंदा अपना दिमित्री यूज़ कर लेता है। एंड ये बंदा जैसे ही यहाँ पे राइट साइड में आ जाता है, मैं ग्रेनेड कुक करके आराम से इसके ऊपर फेंक देता हूँ एंड ये ग्रेनेड से ही खत्म हो जाता है। सो इसी तरीके से आप लोगों को लास्ट जोन में जितना ज़्यादा हो सके grenade flash freeze glue melter इन्हीं का यूज़ करके एनिमी के ऊपर डैमेज डील करना है, जिस वजह से आप लोगों को ज़्यादा रिस्क नहीं लेना पड़ेगा एंड आप लोग जो आराम से लास्ट फाइट्स को हैंडल कर पाओगे। सो इसी तरीके से अगर आप लोग पहले तीन मिनट के अंदर दो तीन किल निकाल लेते हो, उसके बाद सेकेंड जोन से लेकर फिफ्थ जोन तक थोड़ा होल्ड करके खेलते हो एंड जैसे ही लास्ट जोन बनने वाला होता है, वहाँ पे बंदों के ऊपर थर्ड पार्टी करके अपना किल निकाल लेते हो तो काफ़ी आराम से आप लोग मैचेस को बुया भी कर सकते हो एंड आराम से अपना पोजीशन पॉइंट भी सिक्योर कर सकते हो। एंड यहाँ पे भी मैं जो है आराम से इस मैच को बुया कर लेता हूँ, जहाँ पे मुझे टोटली थर्टी टू का प्लस मिल जाता है। सो ये तो था स्ट्रेटेजी की किस तरीके से आप लोगों को मैच को एग्जीक्यूट करना है। अभी अगर आप लोगों को एक ऐसे कैरेक्टर कॉम्बिनेशन के बारे में जानना है, जिसका यूज़ करके आप लोग काफ़ी आराम से रैंक पुशिंग कर सकते हो देन आप लोग स्क्रीन के ऊपर एक वीडियो आप लोगों को मिल रहा होगा, उस पर क्लिक करो, जहाँ पे मैंने आप लोगों को बी आर रैंक के लिए बेस्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन के बारे में बताया है। बाकी अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा सो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मैं मिलता हूँ आप लोगों से एक बिल्कुल नए वीडियो के साथ। Till then take care and tata.